Hello friends, RISHIKA GK GS में आप लोगों का स्वागत है। आज हम आप लोगों के लिए दस हज़ार One Liner Question की सीरीज लेके आए हैं, जिसके जरिए सभी विषयों को कवर किया जाएगा और ये Geography का पार्ट वन है। अगर इस सेशन की PDF चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल RISHIKA GK GS को ज्वाइन कर सकते हैं और मोर वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर वन, सुंदरवन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? तो ये गंगा, ब्रह्मपुत्र एवं मेघना नदी तीनों मिलकर सुंदरवन का डेल्टा का निर्माण करती है। भारत में रेल मार्गों का सर्व सबसे बड़ा जाल किस राज्य में पाया जाता है? तो ये उत्तर प्रदेश राज्य में पाया जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका की सबसे बड़ी स्वर्ण उत्खनन की खान होमस्टेक किस राज्य में स्थित है? तो ये दक्षिणी डकोटा में स्थित है। एंडीज पर्वतमाला की सर्वोच्च पर्वत चोटी का क्या नाम है? तो एंडीज पर्वतमाला की सर्वोच्च पर्वत चोटी का नाम एकांकागुआ है। नेक्स्ट, विश्व के अधिकांश पठारी भागों में किस व्यवसाय की प्रधानता पाई जाती है? तो वहाँ उत्खनन का काम सर्वाधिक किया जाता है। मेसेटा का पठार कहाँ स्थित है? तो ये स्पेन तथा पुर्तगाल में स्थित है। कनाडियन नेशनल रेल मार्ग कहाँ से कहाँ तक जाता है? तो ये हैलीफैक्स से वैंकूवर तक जाता है। उन्नीस सौ इक्यासी में स्थापित भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ है? तो ये देहरादून में स्थित है। नेक्स्ट, ब्लैक हिल, ब्लू पर्वत और ग्रीन पर्वत नामक पहाड़ियाँ किस देश में स्थित हैं? तो ये अमेरिका में स्थित हैं। अफ्रीका के उत्तमासा अंतरीप की खोज का श्रेय किस नाविक को दिया जाता है? तो ये बार्थोलोम्यू डियाज को उत्तमासा अंतरीप की खोज का श्रेय दिया जाता है। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? तो अरब प्रायद्वीप विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप है और इसका कुल क्षेत्रफल बत्तीस लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर है। नेक्स्ट, भारत की सबसे बड़ी नहर परियोजना कौन सी है? तो इंदिरा गांधी नहर परियोजना भारत की सबसे बड़ी नहर परियोजना है। भाखड़ा नांगल परियोजना में मानव निर्मित झील को किस नाम से जाना जाता है? तो भाखड़ा नांगल परियोजना में मानव निर्मित झील को गोविंद सागर के नाम से जाना जाता है। किस ग्रह को लाल तारा की संज्ञा दी जाती है? तो मंगल ग्रह को लाल तारा की संज्ञा दी जाती है। उत्तरी अमेरिका में स्थित माउंट मैकिले किस पर्वत की चोटी है? तो ये रॉकीज पर्वत की चोटी है। नेक्स्ट, नीदरलैंड में समुद्र से लिए गए भूभाग को किस नाम से जाना जाता है? तो पोल्डर के नाम से जाना जाता है। लंदन किस नदी के तट पर स्थित है? तो लंदन टेम्स नदी के तट पर स्थित है। भारत की सर्वाधिक गहरी खान कौन सी है? तो कोलार की खान भारत की सर्वाधिक गहरी खान है। भारतीय अंतरिक्ष शोध संस्थान यानी इसरो कहाँ स्थित है? तो ये बंगलुरु में स्थित है। किस देश के घास के मैदान पंपास कहलाते हैं? तो ये अर्जेंटीना के घास के मैदान पंपास कहलाते हैं। नेक्स्ट, देश में मौसम मानचित्र बनाने का प्रमुख कार्यालय किस नगर में स्थित है? तो ये पुणे में स्थित है। मचकुंड जल विद्युत परियोजना किन राज्यों का संयुक्त उपक्रम है? तो ये उड़ीसा और आंध्र प्रदेश का संयुक्त उपक्रम है। उत्तर प्रदेश हिमालय का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो नंदा देवी उत्तर प्रदेश हिमालय का सर्वोच्च शिखर है। भारत का सर्वाधिक नगरीकृत राज्य कौन सा है? तो महाराष्ट्र भारत का सर्वाधिक नगरीकृत राज्य है। ब्लैक हिल, ब्लू पर्वत तथा ग्रीन पर्वत नामक पहाड़ियाँ किस देश में स्थित हैं? तो ये अमेरिका में स्थित हैं। ये क्वेश्चन रिपीटेड है। नेक्स्ट, चिनाब नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो ये बारालच्चा दर्रे के निकट से निकलती है। भारत में कोयला प्रचुर मात्रा में कहाँ पाया जाता है? तो ये गोंडवाना क्षेत्र में पाया जाता है। भारत की सबसे ऊंची चोटी केटू, जिसे गॉडविन ऑस्टिन के नाम से भी जाना जाता है, की ऊंचाई कितनी है? तो 8611 किलोमीटर इसकी कुल ऊंचाई है। हीराकुंड परियोजना किस राज्य में तथा किस नदी पर स्थित है? तो ये उड़ीसा राज्य में महानदी पर स्थित है। रवांडा की राजधानी कहाँ है? तो रवांडा की राजधानी किगाली है। नेक्स्ट, माउंट एटना किस पर्वतमाला में स्थित है? तो ये सिसिली जो कि इटली में स्थित है, पर्वतमाला में स्थित है। ऑस्ट्रेलिया किस नदी के किनारे सबसे घना बसा है? तो ये डार्लिंग नदी के किनारे सबसे ज़्यादा क्षेत्र में फैला हुआ है, कुल 3717 किलोमीटर के एरिया में फैला हुआ है। ग्रीनलैंड की खोज किसने की थी? तो रॉबर्ट पियरी ने ग्रीनलैंड की खोज की थी। सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो साल्टो एंजिल, जिसे वेनेजुएला के नाम से भी जाना जाता है, सबसे ऊंचा जलप्रपात है। डोडोमा किस नदी की राजधानी है? तो ये तंजानिया की राजधानी है। युगांडा की राजधानी क्या है? तो युगांडा की राजधानी कंपाला है। किस दिन पृथ्वी से सूर्य की दूरी न्यूनतम होती है? तो 3 जनवरी को पृथ्वी से सूर्य की दूरी न्यूनतम होती है। नेक्स्ट, एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी न्यूनतम होती है तो भूमध्य रेखा पर एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी न्यूनतम होती है। दहाड़ता चालीसा क्या है? तो ये दक्षिणी गोलार्ध में 40 डिग्री अक्षांश के पास स्थान जहां तेज पछुआ हवाएं चलती है उसे दहाड़ता चालीसा के नाम से जाना जाता है। माओरी जनजाति का निवास कहाँ है? तो ये न्यूजीलैंड में निवास करती है। तुंगभद्रा भीमा नदियाँ किस नदी की सहायक नदियाँ हैं? तो ये कृष्णा नदी की सहायक नदियाँ हैं। छोटा नागपुर पठार सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? यानी छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी पारसनाथ है। नेक्स्ट, तो थैंक यू दोस्तों, आज का सेशन यहीं समाप्त होता है। अगर मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें।